सबसे पूझ के प्रम्हांद पूरी तो सबसे पूद्छ के वर्भाने पूरी ते तिर नोजी आया दे तर्में नीचार। कि आएटार था ए प्याτι कि आएटार था ए ए पर्योंस रिता ए कि आए प्याटरी कि आए प्याटर था ए कि आएडे जिक आएड़ कर दो अच्छाइ। झाल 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 प्राइचान्दादु साय हम् प्रथम देवहं ओमारं सर्गमाई सिता चचार दुष्चरं ब्रम्हां ब्रह्मचर्यं अखंडितं तुदियं तुब आयाच्य रता तलगता महीम उद्वरिष्चन उपादत हर यंके से सो करंब पुष्चरं ब्रम्हां तो प्रभू ने आप द्यान रखेंगे प्रम्हां नर्नारायन और सत्या सनक, सनक नंदन और सनक कुमा इनके सुरूप में आये और भगवान निस्पृत्वी पे लीला रचाई है बाद में देवरिष्ची नारद के सुरूप में ऐसे पंच रतनों की बात हुई देवरिष्ची नारद का जो जीवन है कौन है देवरिष्ची नारद हर चीज को पूर्व जन्म से आंके तो मजाएंगा देवरिष्ची नारद उर्व जन्म में एक ब्राम्हन के दासी के पुत्र है अल पवस्था में देवरिष्ची नारद के पिता के मृत्यू हो गए आसक्ती के भाव में मा को लगता है कि मेरा पुत्र चला जाएगा तो मेरा ब्रिद्ध आवस्ता कैसे गुजरेगा लेकिन फिर भी उन्होंने परमात्मा में पून सनेह रखा माता का सरीर सांख होने के बाद मा के ब्रह्मलीन होने के बाद उस देही गेही का त्याग किया और फिरिष्टी निर्मान के समय ब्रह्मा जी के नासिका से जन्म लेकर के ब्रह्मा जी के मानस रूप में कहला है ये त्याद वक्ती का फल था ये देवरिशी नारद के पूर्व जन्म के प्रारब्द का फल था इसलिए कहा गया है एक समस्या अभी अप्तुनेंगे जब सुदामा का मिलन हो रहा था ना तो पहला एक चावल खाया एक मुट्टी भगवान ने और एक लोग दे दिया सुदामा को दूसरा चावल खाया दे दिया तीसरे में रुकुणी ने आद पकड़ लिया हम भी है अब कितनी विशंग परिस्थित्य होगी मित्र सामने बैठा है कहीं अपमान हो जाए और पत्नी का मात ना माने तो घर में तांडों न हो जाए इसलिए में अक्षर कहता हूँ मोरे बापू घर पे जाओ जिस दिन हमारी बिटिया रानी खूसोकर कहा कुटे गेला होता बर पूर लोग करा ले वो दिन हाथ जोड लेना है भगवान ऐसी कृपार रोज बरस्ती रहे और जिस दिन कहता है जाते ही बच्चे के कपड़े गंदे मिले विश्तर उल्टे सिधे मिले रसोई में बरतन जूठे मिले और जाते ही सुरू जाए भेटला भेड़ का है तम्हाला तम्हों हमको वाटते का? घरात पीटनें, मीटनें, पोरन साडरे चपीसने? उत भी बगवान से हाथ जोड़े ना बगवान आज रहम कर कहीं घर में जवाला मुखी नख़ट जाए हाथ जोड़ने पड़े ने यह आतरी सकती है इसे तो बंद नहीं करना पड़े जब सिव को लेड जाना पड़ा तो हम आपके हैं क्योंकि इनके लिए वेदों में एक श्लोक रिखा है बूदेव कि छनिक रुष्टा छनिक तुष्टा रुष्टा तुष्टा छनिक प्षनिक इन्हें बड़े प्यार से लेकर चलो तो स्रिष्टी चलेगी और नहीं तो तीन हट विगड़ गया तो स्रिष्टी वेकार हो जाएगी पहला घोड़े का हट दूसरा योगी का हट और तीसरा नारी का हट